नमस्कार दोस्तों, आज हम एक ऐसे मुद्दे के बारे में बात करेंगे जो मीडिया के हेडलाइन से आपको बिल्कुल गायब दिखाई देगा। दरअसल मीडिया में सिर्फ हिंदू, मुस्लिम और एंटरटेनमेंट के अलावा कुछ भी दिखाई नहीं देता। 2002 के Bilkis bano केस के 11 रेप के आरोपियों को गुजरात सरकार ने 15 अगस्त 2022 को जब हम तिरंगा महोत्सव मना रहे थे, उस समय गुजरात सरकार ने इन रेप के आरोपियों को छोड़ दिया। दरअसल सुप्रीम कोर्ट द्वारा इन पर चार बार रेप के आरोप सिद्ध हो चुके हैं। 2002 में गुजरात के दाहोद जिले के रंधिकपुर गांव में Bilkis bano रहा करती थी। तब उनकी उम्र 21 साल थी। 27 फरवरी 2002 को गोधरा स्टेशन पर एक दंगा भड़क जाता है, जिसमें 59 लोगों की डेथ हो जाती है। यह हिंसा इतनी भयानक होती है कि गुजरात के चारों ओर फैल जाती है। 3 मार्च 2002 को ये दंगाई दाहोद जिले के रंधिकपुर गांव में पहुंच जाते हैं, जहां पर Bilkis bano रहा करती थी। ये लोग गांव में इंटर करते हैं और गांव के लोगों को मारना शुरू करते हैं। डर के कारण कई लोग खेतों की तरफ भाग जाते हैं, लेकिन दंगाइयों को ये बात पता थी कि कई लोग खेतों में छुपे हुए हैं। बाकी सभी तो भाग जाते हैं, लेकिन Bilkis bano, उसकी तीन साल की बेटी और उसकी माँ, कुल मिलाकर सात लोग वहाँ पर फंस जाते हैं। Bilkis bano की तीन साल की बेटी और उसकी माँ और बाकी लोगों को मार दिया जाता है। अब बची Bilkis bano। Bilkis bano को भी मारना शुरू किया जाता है और उसके साथ रेप किया जाता है। इसके बाद दंगाइयों को लगता है कि Bilkis bano मर चुकी है, लेकिन वो मरती नहीं है, वो बेहोश होती है। उसके बाद दंगाई वहाँ से चले जाते हैं। दो से तीन घंटे बाद Bilkis bano को होश आ जाता है और गांव वालों की मदद से Bilkis bano पुलिस स्टेशन पहुंचती है और वहाँ पर एफआईआर दर्ज कराती है। अब ये केस गुजरात में चलता है, लेकिन गुजरात में इस केस के चलने के कारण दंगाई Bilkis bano को धमकी देते हैं कि वो उसे मार देंगे, इसलिए इस केस को मुंबई शिफ्ट कर दिया जाता है। अब ये केस सीबीआई को दे दिया जाता है और सीबीआई इसकी जांच करती है। करीब छः साल बाद 2008 में इन आरोपियों को उम्र कैद की सज़ा सुनाई जाती है, लेकिन इसके बाद भी ये आरोपी चार बार सुप्रीम कोर्ट में अप्लाई करते हैं, लेकिन चारों बार इन पर आरोप सिद्ध होते हैं। अब बात करते हैं हम प्रेजेंट की। 15 अगस्त 2022 को इनमें से एक आरोपी है राधेश्याम, वो माफ़ी के लिए अप्लाई करता है। दरअसल हमारे देश में नियम है कि माफ़ी सिर्फ दो लोग दे सकते हैं, एक गवर्नर, दूसरा प्रेसिडेंट, वो भी किसी स्पेशल डे पर, जैसे 15 अगस्त, 26 जनवरी या 2 अक्टूबर। ये आरोपी अपने माफ़ीनामे में लिखता है कि इसने 14 साल की सज़ा काट ली है और अब इसे माफ़ कर दिया जाए। दरअसल इसका फैसला मुंबई में होना था, लेकिन गुजरात गवर्नमेंट कहती है कि ये केस जो गुजरात में हुआ है तो इसलिए गुजरात गवर्नमेंट ही इसमें फैसला सुनाएगी और गुजरात गवर्नमेंट इन आरोपियों को छोड़ देती है। और जब उनसे पूछा जाता है कि किस तहत इन्हें छोड़ा गया है, तो गुजरात गवर्नमेंट ने कहा, जहाँ पर बीजेपी की सरकार है, कि हमने इन्हें उन्नीस सौ बानवे एक्ट के थ्रू छोड़ा है, जिसमें कहा गया है कि अगर किसी कैदी का चाल चलन अच्छा हो तो उसे छोड़ा जा सकता है। लेकिन खुद गुजरात सरकार ने 2014 माफ़ीनामा एक्ट के थ्रू ये कहा है कि कोई भी रेप के आरोपियों को माफ़ नहीं कर सकता और ना ही इन्हें छोड़ा जा सकता है। अब ये आरोपी छूट जाते हैं और जब ये गांव में जाते हैं तो बड़े ज़ोरों शोरों से इनका स्वागत किया जाता है। लेकिन ये आरोपी तो छूट जाते हैं, लेकिन अपने पीछे बहुत सारे सवाल छोड़ जाते हैं। क्या रेप के आरोपी अब आसानी से छूट जाएंगे? क्या ऐसे लोगों को माफ़ी मिलनी चाहिए? क्या हमारी मीडिया किसी काम की नहीं है? क्या हमारा विपक्ष भी इस मुद्दे को उठा नहीं पा रहा है? क्या अब जिसकी सरकार रहेगी वो कुछ भी कर सकता है? और जो ये आरोपी छूटे हैं, क्या अब इनकी गारंटी हो चुकी है कि ये अब कोई भी ऐसा काम नहीं करेंगे? या जो आरोपी जेल के अंदर है, क्या उन्हें भी छोड़ा जा सकता है? क्या वो भी माफ़ीनामे के थ्रू छूट सकते हैं? ऐसे कई सवाल हैं और इन सवालों के जवाब शायद किसी के पास नहीं। इसका इम्पैक्ट जो हमारी देश की महिलाएं हैं, जो लड़कियां हैं, उन पर क्या पड़ेगा? क्या वो बाहर निकल पाएंगी? क्या कोई भी पॉलिटिकल एजेंडे के थ्रू इन रेप के आरोपियों को छोड़ दिया जाएगा? तो क्या आगे रेप के आरोप कम होंगे या बढ़ेंगे? मैं चाहूँगा कि इस पर सरकार वापस से गौर करे और वापस से इसे देखा जाए कि ये सही है या नहीं है। इस पॉलिटिकल एजेंडे पर आपकी क्या राय है, प्लीज़ कमेंट करके बताएं। आगे भी आपको इस प्रकार के वीडियो मिलते रहेंगे। प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करें।